सर्फिस क्लीनर, फ्लोर क्लीनर और सैनेडाइजर्स को लेके एक बहुत बड़ा और भयानक रीसर्च सामने आया है इस रीसर्च के अनुसार जो डॉक्टर एरिका हाट्मन ने की है और इस रीसर्च को पब्लिश किया है Environmental Science and Technology नाम की एक मैगजिन में इस रीसर्च में ऐसा कहा गया है कि जितने भी डिसिंफेक्टेंट्स के अंदर कॉटर्नरी अमोनियम कंपाउंट्स प्रेजेंट है उसके बज़े से बैक्टिरी आने वाले समय में और स्ट्रॉंग हो जाएगा और वो रेजिस्टन्स देगा उन दवाईयों को जो आज हम इस्तिमाल करते है यूमन्स के अंदर इंफेक्शन कर रहा होता है इतना ही नहीं कॉटर्नरी अमोनियम कंपाउंट्स के वज़े से आपके इम्यून सिस्टम को भी डामेज हो सकता है इन्फर्डिलिटी देखी गई है अनिमल स्टेडीज में यानि कि ओफ्स्प्रिंग होने में बहुत प्रॉब्लम हो जाता है अनिमल्स में अगर वो कॉटर्नरी अमोनियम कंपाउंट्स के कॉंटेक्ट में आते तो यह इतना खतरनाक कंपाउंट है आप कैसे पहचान सकते हो कि आपके डिसिंफेक्टेंट में कॉतर्नरी अमोनियम कंपाउंट है या नहीं तो तीन केमिकल है बेंजाल कोनियम क्लोराइड दाइमिथाइल बेंजाइल अमोनियम क्लोराइड और बेंजाथोनियम क्लोराइड अगर इन में से कोई भी chemical आपके disinfectant में मुझूद है तो आप उसको use करना बंद कर दीजी देखें दोस्तों ये disinfectant वाली industry जो है भारत में इसका turnover 460 million dollars का है तो हो सकता है ये news आप तक ना पोचे इसलिए इस research को आप ज़ादा से ज़ादा लोगों तक